नमस्कार दोस्तों कभी कभी हम जब खाना खाने बैठते हैं तो खाने में हमें बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता है। यदि उसी खाने के साथ घर में कोई इंस्टेंट अचार हो जो आसानी से बनकर तैयार हो जाए और स्वादिष्ट भी लगे तो आज उसी सिलसिले में मैं बनाने जा रही हूँ हरी मिर्च का भरवा अचार, यानी कि राई वाली मिर्चें। तो स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। आइए बनाते हैं स्टफ्ड हरी मिर्च का अचार, यानी राई वाली मिर्च का अचार। इसे बनाने के लिए लगभग 125 ग्राम मिर्च को साफ धो करके कपड़े से पोंछ लिया, यानी कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। अब नाइफ़ की मदद से इसमें इस तरीके से चीरा लगा लेंगे ताकि हम मसाले को अच्छे से इसमें स्टफ़ कर सकें। तो देखिए मैं एक मिर्च में और चीरा लगा करके दिखाती हूँ। देखिए मैंने सभी मिर्च में चीरा लगाकर एक प्लेट में रख लिया है। मैंने इससे बीज नहीं निकाले हैं, आप चाहें तो निकाल सकते हैं। मसालों में मैंने दो टेबल स्पून राई ली है। ये छोटा मस्टर्ड सीड होता है, लेकिन इसे राई कहते हैं। इसे मैंने ग्राइंडर में दरदरा पीस लिया है, बारीक बिल्कुल भी नहीं पीसना है हमें, अचार अच्छा नहीं बनेगा। साथ में दो टेबल स्पून मोटी सौंफ, अचार वाली सौंफ होती है, उसे भी मिक्सी में मैंने दरदरा पीस लिया है। इसे रोस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब एक प्लेट में दो टेबल स्पून दरदरी पिसी हुई सौंफ, दो टेबल स्पून दरदरी पिसी हुई राई, साथ में स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा इसमें काला नमक भी डालेंगे, जायका बढ़ जाता है। साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसे हल्का सा मिलाकर इसमें गड्ढा कर लेंगे और इसमें हम एक टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। तेल भी हमने कच्चा डाला है। अब इसे मिला लेंगे, ज़्यादा गीला नहीं करना है, बस मसाले मिल जाने चाहिए। तो हमने मसाला मिला लिया। आप चाहें इसे इसी तरीके से भर सकते हैं, ये तीसरे दिन अपने आप खट्टा हो जाता है, लेकिन मैं इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए आधा नींबू का रस डालूँगी। तो मैंने आधा नींबू का रस इसमें निचोड़ लिया है और इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। तो लीजिए हमारा स्टफिंग के लिए मसाला यानी कि राई वाला मसाला बन करके तैयार है। अब मसाले को हम एक साइड में कर लेंगे और जो हमने मिर्च में चीरा लगा के रखा था उस मिर्च को लेंगे और इस तरीके से इसमें इस मसाले को अच्छी तरह से भर देंगे, जैसे मैं भर रही हूँ। देखिए मैंने मिर्च को भर के तैयार कर लिया है, इसे प्लेट में रख देंगे। सेम इसी तरीके से आइए मैं एक मिर्च को और भर के दिखाती हूँ। इस तरीके से मिर्च को खोलेंगे और इसमें हम मसाले को भर देंगे। तो लीजिए मैंने सभी मिर्चों को भर के तैयार कर लिया है। देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में ये। और दोस्तों मेरे घर में जैसे शहद आता है या कोई और भी चीज़ बोतल में आती है तो मैं उस कंटेनर को साफ़ धो करके सुखा करके रख लेती हूँ। तो इस तरह से मैंने ये बोतल तैयार करी हुई है सुखा करके।
एक एक करके मैं सभी मिर्चों को इसमें रख दूँगी। तो देखिए मैंने सभी मिर्चें इसमें डाल दी हैं। अब ऊपर से इसमें हम एक से डेढ़ स्पून यानी कि टेबल स्पून सरसों का कच्चा तेल और डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से हिला लेंगे, यानी कि इसे अच्छी तरह से घुमाएंगे ताकि जो तेल हमने इसमें डाला है सभी मिर्च पे अच्छे से कोट हो जाए। तो देखिए सभी मिर्च पे तेल अच्छे से कोट हो गया है। अब मैं इसकी लिड लगा दूंगी और दो दिन बाद ये मिर्च का अचार खाने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन डेली इसे हम हल्का सा हिला ज़रूर देंगे ताकि इसमें से जो पानी निकलता है वो सभी मिर्च पे अच्छे से लग जाए। इससे हमारा अचार बड़ा खट्टा बनकर तैयार होता है। आइए दो दिन बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए लिड खोलते ही इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आइए मैं इसे बाहर निकाल के दिखाती हूँ। देखिए कितना शानदार हमारा अचार बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट और कितना टेम्पटिंग दिख रहा है दिखने में। और दोस्तों मैं हमेशा मिर्च थोड़ा-थोड़ा करके डालती हूँ क्योंकि मुझे फ्रेश मिर्च खाना बहुत पसंद है। ज़्यादा पुराना अचार मुझे पसंद नहीं है। तो जब भी मेरी मिर्च के अचार ख़त्म हो जाता है तो मैं इस तरीके से सौ ग्राम या ढाई सौ ग्राम मिर्च ला करके अचार डाल लेती हूँ, जो कि मेरे घर में बहुत खाना पसंद करते हैं। तो दोस्तों मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी इस अचार को डालिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।